Hello everyone, welcome to Shameem's kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ chicken malai tikka बनाने की रेसिपी। ये इतना ज़्यादा फ्लेवरफुल और टेस्टी होता है कि आप इसका टेस्ट नहीं भूल पाएंगे। तो आइए बनाने का तरीका देख लेते हैं। तो chicken malai tikka बनाने के लिए यहाँ पर हमने 400 Gram Boneless Chicken लिया है और इसे अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। ये एक बड़े साइज़ का चिकन ब्रेस्ट था जिसको हमने छोटे टुकड़ों में यानी कि एक से डेढ़ इंच के टुकड़ों में काट लिया है। आप इसकी जगह चिकन थाई पीस का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे चिकन और भी ज़्यादा टेंडर और जूसी बनेंगे। अब हम इसमें कुछ मसाले शामिल कर देंगे। तो सबसे पहले इसमें एक चम्मच अदरक और एक चम्मच लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और साथ ही इसमें दो चम्मच ब्लेंड किया हुआ दही शामिल कर देना है। दही में पानी नहीं था और डालने से पहले इसको हमने छन्नी पर 10 मिनट के लिए रख दिया था। अब इसमें शामिल कर देते हैं हाफ़ टी स्पून Garam Masala Powder, साथ ही हाफ़ टी स्पून भुना हुआ ज़ीरा पाउडर ऐड कर देंगे। अब ऐड कर देते हैं एक टीस्पून Chat Masala Powder. इसके बाद डाल देना है हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, एक टीस्पून भुना हुआ कसूरी मेथी पाउडर डाल देना है और इसमें फ्लेवर लाने के लिए वन फोर टीस्पून इलायची पाउडर डाल देंगे या फिर साबुत इलायची भी डाल सकते हैं या दालचीनी का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें पाँच से छः हरी मिर्च, पाँच से छः पुदीना के पत्ते और कुछ हरा धनिया, इन सभी को एक साथ दरदरा सा पीस कर चिकन में ऐड कर देना है। अब इसमें वन फोर टीस्पून नमक ऐड कर देना है। नमक एहतियात से ऐड कीजिएगा क्योंकि Chat Masala और बटर में भी नमक होता है। और अब इसमें शामिल कर देते हैं तीन टेबलस्पून Melted Butter. आप इसकी जगह ऑयल या फिर घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें आधा नींबू का रस स्क्वीज़ करके डाल देना है, जिससे चिकन चटपटा बनकर तैयार होगा। और अब सभी इंग्रेडिएंट्स को चिकन में अच्छी तरह से मिला लेते हैं और मिलाने के बाद इसे मैरिनेशन के लिए एक से दो घंटे के लिए रख देंगे। आप जितना देर तक इसे रखेंगे उतना ही अच्छा चिकन बनकर तैयार होगा। और अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे फ़ौरन भी बना सकते हैं। तो अब चिकन अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है, इसे रख देते हैं। और यहाँ पर हमने एक पैन ले लिया है, इसमें मैरिनेट किया हुआ चिकन शामिल कर देंगे। ऑयल नहीं डालेंगे क्योंकि हमने ऑलरेडी इसमें बटर का इस्तेमाल किया है। और अब चिकन को चारों तरफ अच्छी तरह से फैला देते हैं, जिससे पकने में आसानी होगी।
और अब लिड से कवर कर देंगे और 15 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लेना है। 5 मिनट के बाद इसे एक बार चला लेंगे। और 5 मिनट बाद आप देख सकते हैं कि चिकन और दही ने काफ़ी ज़्यादा पानी छोड़ दिया है। इसमें हमने बिल्कुल भी पानी शामिल नहीं किया है, ये चिकन और दही का पानी है। तो इसे एक बार अच्छी तरह से मिला लेना है। और अब इसे ढक देते हैं और 10 मिनट के लिए पकने देते हैं मीडियम फ्लेम पर। और 10 मिनट के बाद लिड हटा देंगे और काफ़ी ज़्यादा पानी दिख रहा है तो फ्लेम को हाई कर देना है और इसका सारा पानी सुखा लेना है। और अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ग्रेवी काफ़ी हद तक ड्राई हो चुका है। अब इसमें से एक एक करके चिकन के पीसेस को निकाल लेना है। और इसमें जो थोड़ा सा ग्रेवी बच रहा है इसको हम ऐसे ही रहने देंगे, जिसका इस्तेमाल आगे कर लेंगे। और यहाँ पर हमने 1 कप दही लिया है जिसको ग्राइंडर जार में डाल देना है। अब इसमें half cup fresh cream add कर देंगे। अमूल का फ्रेश क्रीम इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो दूध के ऊपर की malai भी ऐड कर सकते हैं। और इसे लिड लगाकर एक बार घुमा लेना है, इस तरह से पेस्ट बनाकर तैयार कर लेना है। अब सभी चिकन पीसेस को एक नेट पर असेंबल कर लेना है। अब गैस को ऑन करेंगे और हाई फ्लेम पर इसे रोस्ट कर लेंगे। और अब चिकन के ऊपर थोड़ा सा बटर या घी अप्लाई करके इसे दोनों तरफ से अच्छी तरह से रोस्ट कर लेना है। तो इस तरह से चिकन को रोस्ट करने पर एक स्मोकी फ्लेवर आ जाता है और बहुत ज़बरदस्त लगता है खाने में। अब दोनों तरफ से चिकन अच्छी तरह से रोस्ट हो चुका है। अब इस बचे हुए मिक्सचर में दही और क्रीम का मिक्सचर ऐड कर देंगे। अब इसमें चिकन शामिल कर देते हैं और इसे अच्छी तरह से 1 से 2 दफ़ा हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। और अब इसे ढककर सिर्फ 2 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। ज़्यादा देर तक इसे नहीं पकाना है वरना क्रीम में से ऑयल सेपरेट होने लगेगा। और अब 2 मिनट के बाद लिड हटा देंगे। अब शामिल कर देते हैं 2 से 3 टेबल स्पून के करीब मेल्टेड बटर। अब इसके बाद गार्निश कर लेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया से। आप चाहें तो थोड़ा सा Chat Masala भी इसके ऊपर स्प्रिंकल कर सकते हैं। तो इस तरह से रिच फ्लेवर वाला जूसी और क्रीमी chicken malai tikka बनकर तैयार हो गया है। बिना तंदूर और अवन के इसे घर पर आसानी से बना सकते हैं। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।